हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ट्रिकी education पर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे। ओके, और पहले तो आप सभी को गुड मॉर्निंग दोस्तों। ओके, चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ओके, और मैं आपको आज बताने वाला हूँ इंडिया पोस्ट gds results, यानी कि और प्रॉपर आज मैं बात करूँगा jharkhand gds results के बारे में। ओके, याद रखना दोस्तों, आज मैं आपको ये हंड्रेड परसेंट श्योर अपडेट दूंगा। जैसा कि मैं याद रखना, मैंने दोस्तों प्रीवियस वीडियो में जितने भी अपने रिजल्ट्स बताए हैं, जैसे कि दोस्तों आसाम का तो मैं नहीं कहूँगा। ओके, याद रखना, जो आसाम का मुझे कोई इन्फॉर्म नहीं अच्छे से मिल पाया था, ना किसी को ही मिल पाया था, कोई चीज़ क्लियर नहीं हुई थी, वो डायरेक्टली यहाँ पे दिया गया है। लेकिन जैसा कि राजस्थान और अदर स्टेट से मैंने बताए थे उसी टाइम से आए हुए हैं। ओके, तो चलिए वो तो एक अलग बात हुई, लेकिन आज हम स्टार्ट करते हैं jharkhand gds results के बारे में। ओके, और भी जो जो इन्फॉर्मेशन है इस आपने थंबनेल देखा है तो वो सारी चीज़ें इसमें क्लियर करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, और देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं पहले झारखंड पोस्ट जीडीएस results 2021 overview. Okay, यहाँ पे चलिए देखते हैं। तो मैं आपको क्रम से बताता जाऊंगा दोस्तों, और जो डेट बता रहा हूँ इसी टाइम को आपका रिजल्ट आएगा पक्का, ये चीज़ कंफर्म है। ओके, देखिए झारखंड ग्रामीण डाक सेवक सर्कल थ्री, ओके दो हज़ार बीस इक्कीस, ये भी आपको पता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पोस्ट आपको पता है हमारी ग्यारह सौ अठारह है। ओके दोस्तों, ये आपको पहले से पता होगा। चलिए हमारी जो डेट थी वो बारह ग्यारह से लेकर के ग्यारह बारह लास्ट डेट थी इसकी। ओके दोस्तों, आपको पता है कि नवंबर से बारह नवंबर से लेकर के ग्यारह दिसंबर तक हमारी डेट रही थी इसकी अप्लाई की। और देखिए मैं और भी दिखाऊंगा कई जगह आपको, जो लेट वो नोटिस जो जारी किया गया वो नोटिस भी अभी दिखाऊंगा मैं इसके माध्यम से। ओके, अभी मेरे पास बनी रहेगा वीडियो में। देखिए डेट ऑफ रिजल्ट्स यहाँ जो दिया है फरवरी दो हज़ार इक्कीस एक्सपेक्टेड, यानी कि तो एक्सपेक्टेड है दोस्तों, आप ये लास्ट में ही देखना। और जैसा कि मैंने आपको बताया भी था हर वीडियो में, आपका जो रिजल्ट है वो फरवरी के लास्ट में ही आप देखना, तभी आने के चांसेस रहेंगे। ओके दोस्तों, चलिए तो आगे अब स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए झारखंड जीडीएफ ग्यारह अठारह पोस्ट रिजल्ट न्यूज। ओके दोस्तों, देखिए अपडेट है ये, इंडिया पोस्ट ग्रामीण डाक सेवक result of Jharkhand postal worker is likely to declare in February दो हज़ार इक्कीस। ओके दोस्तों, ये बाकायदा लिखा हुआ है यहाँ पर, आप देख सकते हो। ओके, इसमें कोई दो राय नहीं दोस्तों। तो ये ऐसा नहीं है मैं कई जगह आपको प्रूफ के तौर पर दिखा सकता हूँ, ये न्यूज़ के माध्यम से भी निकाल दिया गया है दोस्तों कि आपका जो रिजल्ट है वो I mean फरवरी के में दे दिया जाएगा। ओके, यानी चांसेस ये मान चलिए नाइन्टी परसेंट चांसेस आपके रहेंगे कि बीस तारीख से लेकर के और ट्वेंटी फाइव के बीच में आपका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ओके, वो टेन परसेंट ही होगा कि आपका रिजल्ट मार्च के फर्स्ट वीक में आए, ये पहले तो श्योर है का दोस्तों कि आपका रिजल्ट फरवरी में ही आएगा। ओके, तो ये तो हो गई इससे संबंधित बात। चलिए थोड़ा सा मैं डिस्कशन इसमें थोड़ा cut off पर और कर देता हूं दोस्तों। ओके, जो सबसे मिनिमम cut off यानी कम से कम कितनी रहने के चांसेस हैं वो बता दूं मैं। ओके, चलिए तो देखिए दोस्तों, कैटेगरीज नेम यहाँ दिए हुए हैं, एक्सपेक्टेड cut off percentage है और नंबर ऑफ वैकेंसी हैं। ओके, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने ली हुई हैं। चलिए तो देखते हैं यहाँ से, यहाँ ओबीसी की बात करूँ दोस्तों तो यहाँ वैकेंसियाँ एक सौ सत्रह हैं। तो ये मान चलिए, ये मैंने एक मिनिमम लिया है दोस्तों, याद रखना इस बात के लिए। तो यहाँ आपका 85 एबव रहेगा। ओके, याद रखना कम से कम 85 दोस्तों, और इससे एबव कितना भी जा सकता है। ओके, याद रखना। ई डब्ल्यू एस की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे 95 पोस्ट है हमारी, तो इनका 88 प्लस एबव ही रहेगा। ओके, याद रखना कम से कम कितना रहेगा, 88 परसेंटेज रहने के चांसेस हैं। ओके, चलिए अब मैं बात करता हूँ जनरल की दोस्तों, 480 पोस्ट है हमारी। ओके, तो मैं यहाँ पर बात करूँ तो कितना हमारा, ये हमारे चलिए 90 प्लस एबव यहाँ पर रहेगा। ओके, याद रखना, यानी कम से कम यहाँ पे दोस्तों 90 प्लस आपको देखने को मिलेगा। ओके, चलिए तो हम थोड़ा सा आगे देख लेते हैं। ओके, आगे देखिए, मैं अगर एससी की बात करूं दोस्तों यहाँ पे, तो एससी की मेरी 121 हमारी यहाँ पोस्ट है दोस्तों, तो इनका कम से कम 80 प्लस रहेगा। ओके, और इससे ऊपर ही जाने के चांसेस रहेंगे। ओके, कम से कम दोस्तों 80 परसेंटेज। ओके, अगर इससे कम है तो फालतू में दोस्तों टाइम वेस्ट करना है, मैं आपको बता दूं, पर ये कोई टेस्ट वेस्ट नहीं है तो इसलिए कोई दिक्कत भी नहीं है। और मैं एसटी की बात करूं, 274 पोस्ट है हमारी, तो यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ भी कम से कम 80 प्लस रहने वाला है। ओके, चलिए आगे देख लेता हूँ मैं। आगे बात करूँ मैं पी डब्ल्यू डी ए की दोस्तों, तो यहाँ पर 9 पोस्ट हैं हमारी, तो इनका 75 प्लस कम से कम। ओके, याद रखना। और पी डब्ल्यू डी बी की यहाँ भी 9 पोस्ट हैं, तो इनका भी 75, और पी डब्ल्यू डी सी की बात करूँ तो इनका भी 75। ओके, ये मान से ये दोस्तों मैंने जो cut off कर लिया था वो कम से कम लीस्ट, ओके, समझ सकते हो। तो यानी कि ये मान चलिए अगर दोस्तों इतना है आपका, इससे अगर नीचे हो तो दोस्तों बिल्कुल भी चांसेस नहीं है, याद रखना दोस्तों। ओके, तो ये तो हो गई इससे संबंधित बात दोस्तों। ओके, याद रखना। और मैं अदर स्टेट की अब बात कर लूँ, चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। देखिए अगर अदर स्टेट की बात करूँ मैं यहाँ से, तो देखिए मैं झारखंड की बात कर चुका हूँ, तो नॉर्थन ईस्टर्न और पंजाब, तो इनका रिजल्ट भी याद रखना। अगर झारखंड का दोस्तों अगर फरवरी में लास्ट में आता है, याद रखना पहले एक ही रिजल्ट आने के चांसेस रहेंगे, तो याद रखना फरवरी का, उसके बाद फिर मार्च में यानी कि उसका पंजाब का आएगा। लेकिन इम, इम, मतलब उम्मीद यही है कि पंद्रह तारीख तक फरवरी में यानी कि सबसे पहले पंजाब का आएगा और लास्ट में पच्चीस तारीख के आसपास यानी आएगा झारखंड का। ओके, याद रखना ये बात। और नॉर्थ ईस्टर्न का तो रिजल्ट दोस्तों चांसेस रहेंगे मार्च में। ओके, मार्च के लास्ट तक, याद रखना इस बात के लिए। और एचपी का हिमाचल प्रदेश का रिजल्ट आपको जनवरी में देखने को मिल जाएगा। ओके, तो बस दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।